भोजपुरी सुपरस्टार पवन सिंह को बॉलीवुड के ऑफर्स आते रहते हैं। ये बात और है कि पवन सिंह ने न जाने कितनी बार बॉलीवुड के ऑफर ठुकराए हैं। इसके लिए तो उनके मैनेजर अमित सिंह ने भी कई बार इंटरव्यूज़ में कहा है कि बॉलीवुड के ऑफर्स भैया ने ऐसे ऐसे ठुकराए हैं जो कभी कोई नहीं ठुकरा सकता। खैर, हम आज बात करेंगे बच्चन पांडे की, क्योंकि बच्चन पांडे का ट्रेलर रिलीज़ हो चुका है। बच्चन पांडे की फिल्म अठारह तारीख को रिलीज़ हो रही है होली के मौके पर, और ऐसे में फिर बच्चन पांडे को लेकर फिर से पवन सिंह सोशल मीडिया पर ट्रोल हो रहे हैं। भला बुरा कहा जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि पवन सिंह का मजाक बनाया गया, पवन सिंह के लिए बच्चन पांडे में कोई जगह नहीं रखी गई और ना ही उनके कोई गाने रखे गए। तो हम आपको बता दें, पवन सिंह या पवन सिंह के किसी भी ऑफिशियल सोशल मीडिया साइट से इस बात की पुष्टि कभी नहीं की गई कि बच्चन पांडे में उनका गाना या उनका कोई रोल होगा, पहली बात। दूसरी बात ये कि पवन सिंह को ऑफर बच्चन पांडे का आया होगा ज़रूर, लेकिन आपको जैसे हम बता दें कि पवन सिंह को जब मूड होता है या उनके मुताबिक कोई चीज़ होती है तभी वो करते हैं, अदरवाइज़ वो नहीं करते। अगर पवन सिंह ने ये ऑफ़र एक्सेप्ट की होती तो अब तक उनके किसी भी सोशल मीडिया साइट्स पर ये बात आ चुकी होगी, लेकिन उन्होंने कभी भी ये ऑफ़र एक्सेप्ट नहीं की थी, तो इसलिए किसी भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर इसकी जानकारी कभी दी ही नहीं गई। लेकिन हाँ, आप ये कह सकते हैं कि बच्चन पांडे के मेकर्स ज़रूर मिले होंगे पवन सिंह पर, क्योंकि ये यूपी बिहार के बैकग्राउंड पर बनी हुई फिल्म है और ऐसे में जब एक किरदार जो कि यूपी बिहार से रिलेट करता है बच्चन पांडे, ऐसा किरदार निभा रहे हैं अक्षय कुमार, तो पवन सिंह को उसमें किसी न किसी रूप में कास्ट करना लाजमी बनता है। लेकिन पवन सिंह ने मना किया होगा पवन सिंह को, या फिर वो रोल एक्सेप्ट नहीं हुआ होगा, या फिर उसके गाने जिसके लिए लोग बात कर रहे हैं कि बच्चन पांडे में पवन सिंह का गाना आने वाला था, आया नहीं, वो चीज़ पसंद नहीं आई होगी, इसलिए ये सारी बातें उठ कर आ रही हैं। हो सकता है मेकर्स मिलने आए हों और लोगों को ये पता चला हो और ये बातें वाया वाया कहीं ना कहीं से आ गई हों। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार GOSSIP के लिए हमें सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए।